मेरा पूरा ट्वेल्थ क्लास मेरे होम टाउन से ही मैंने कंप्लीट किया, वो भी हिंदी मीडियम में। मेरे प्रोफेसर्स English में बात किया करते थे, मुझे समझ में नहीं आता था मेरे प्रोफेसर्स को English में सुनूं कि मैं नोट्स बनाऊं। मुझे बहुत तकलीफ़ हुई और तब मैंने ढूंढी एक संजीवनी बूटी, यस संजीवनी बूटी English सीखने की। और मैं आपको गारंटी देती हूँ कि ये आपकी ज़िंदगी बदल देगा। मुझसे कितनी बार बोला गया, सुरभि मैम हम अंग्रेजी क्यों सीखे, इसकी क्या ज़रूरत है, हमें हमारी लैंग्वेज से बहुत प्यार है। मुझे भी अपनी लैंग्वेज से बहुत प्यार है, बट आपको ये समझना होगा आज हम एक गोल्डन एज में रह रहे हैं जहां हम पूरे वर्ल्ड से बस कुछ चंद सेकंड्स में कनेक्ट हो सकते हैं। कभी आपने सोचा है हर गांव-गांव में, हर गली-गली में इतने जुगाड़ हो रहे हैं, इतनी इनोवेशंस हो रहे हैं, बट वो पूरे वर्ल्ड तक पहुंच क्यों नहीं पा रहे? उसका बस एक ही कारण है कि हमें ये पता ही नहीं है कि हम उस तक पहुँचे कैसे। इसी वजह से ये English सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Hello everyone, my name is doctor Surbhi Jain. Currently मैं इंडिया की one of the best universities में एज एन English प्रोफेसर काम कर रही हूँ। सोशल मीडिया इंस्टाग्राम पे मेरा पेज भी है speak english with Surbhi के नाम से, जहाँ पे मैं सभी को English पढ़ा रही हूँ। josh Talks पे मुझे ये प्लेटफॉर्म मिला not because of my destination but because of my journey. Yes, आज मैं आपको मेरी जर्नी के बारे में बताने वाली हूँ। मैं राजस्थान के एक छोटे से कस्बे बांदीकुई में रहती हूँ, जहाँ आज भी पचास लोग साथ में बहुत प्यार से रहते हैं। जब मैं फिफ्थ क्लास में थी तब राजस्थान बोर्ड में पहली बार बोर्ड एग्ज़ाम्स रखे थे ट्रायल के लिए। उस क्लास से पहले हमेशा मेरा रैंक सबसे लास्ट में आया करता था, बट फिर मैंने सोचा कि नहीं, अब मुझे बहुत मेहनत करनी है, क्योंकि मेरे क्लासमेट्स मेरा मजाक उड़ाया करते थे क्योंकि मुझे एक्स्ट्रा क्लासेस में रुकना पड़ता था। मैंने सोचा अब मुझे खूब मेहनत करनी है और फिर मुझे यकीन ही नहीं हुआ कि जब रिज़ल्ट आया तो मेरा मेरिट में नाम था, मेरा फिफ्थ नंबर का मेरिट आया था। जब मैंने घर पे सबको बताया तो किसी को यकीन ही नहीं हुआ, बट जब मीडिया वाले, न्यूज़पेपर वाले जब मेरे घर पर आए, मेरे स्कूल में आए और मेरे फ़ोटोग्राफ्स मांगे, तब जाके मेरे घर वालों को यकीन हुआ कि मैंने सच में मेरिट में मेरा नाम आया है। और तब से मेरी जर्नी की शुरुआत हुई। तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि जब सफलता मिलती है तो कितनी खुशी होती है। मेरे घर से सब लोग बहुत खुश थे, बहुत मिठाइयाँ बांटी जा रही थी। उस दिन मैंने डिसाइड किया कि अब मैं पीछे मुड़ के कभी नहीं देखूंगी और उसके बाद हमेशा मेरा फर्स्ट एंड सेकंड रैंक आया करता था। मेरा पूरा ट्वेल्थ क्लास मेरे होम टाउन से ही मैंने कंप्लीट किया, वो भी हिंदी मीडियम में। मुझे लगा मैं दुनिया जीत लूँगी, मैं बहुत कुछ कर लूँगी, बट मेरा स्ट्रगल वहाँ से शुरू हुआ जब मुझे जयपुर के बेस्ट कॉलेज में मेरा एडमिशन करवाया गया। अब यहाँ से मेरी जर्नी शुरुआत हुई जहाँ मुझे सब कुछ English में ही पढ़ना था।
मेरी ज़िंदगी मुझे वहाँ जाके पता चला कि मेरी लाइफ एक मैं कुएं में रहने वाले मेंढक की जैसी है, जिसे कुछ पता ही नहीं था कि वर्ल्ड कैसा है। जब कॉलेज में मेरा पहला दिन था, मुझे बहुत ज़्यादा परेशानी हुई। मुझे समझ में ही नहीं आया मैं क्या करूं। मेरे प्रोफेसर्स English में बात किया करते थे, मुझे समझ में ही नहीं आता था मेरे प्रोफेसर्स को English में सुनूं कि मैं नोट्स बनाऊं। मुझे बहुत तकलीफ़ हुई, बहुत रोना आता था, लगता था वापस घर चली जाऊं। बट मुझे इस बात का डर था कि वापस मुझे ये अपॉर्चुनिटी मिलेगी कि नहीं मिलेगी। तो not giving up वो वाला स्पिरिट मैंने बिल्कुल भी नहीं छोड़ा। और तब मैंने ढूंढी एक संजीवनी बूटी। यस, संजीवनी बूटी English सीखने की। उस संजीवनी बूटी का मैंने एक बहुत ही खूबसूरत नाम रखा और वो नाम था आओ अंग्रेजी से दोस्ती करें। तो मैंने वो तीन साल बहुत मेहनत की और फिर मैंने वो तोड़ निकाला कि कैसे English से सीखा जाए। यस, अब मैं आपको एक संजीवनी बूटी बताने वाली हूँ और मैं आपको गारंटी देती हूँ कि ये आपकी ज़िंदगी बदल देगा, जो ज़िंदगी उसने मेरी बदल दी। आज मुझे आपको बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि मैंने English में Phd की उस लैंग्वेज में जिससे बोलने में मुझे बहुत डर लगता था, बहुत घबराहट होती थी। एक वो समय था जब एक English सेंटेंस बोलने में भी मुझे एकदम पसीने छूट जाते थे। क्या आप रेडी है वो संजीवनी बूटी जानने के लिए? तो चलो आज मैं आपको बताती हूँ। ये संजीवनी बूटी जानने से पहले मेरा कॉलेज में कभी-कभी मजाक उड़ाया जाता था क्योंकि मुझे एक सेंटेंस फ्रेम करना भी नहीं आता था। लेकिन इन्हीं क्रिटिक रिमार्क्स ने मेरी बहुत मदद की ये संजीवनी बूटी ढूंढने में। तो चलो मैं आज आपको ये संजीवनी बूटी बताती हूँ। तो ये बूटी, संजीवनी बूटी, जिसका नाम मैंने रखा है आओ English से दोस्ती करें, इसको मैंने तीन भागों में डिवाइड किया है। Part one from day one से लेके डे टेन तक। तो आपको पार्ट वन में करना क्या है, बहुत ही साधारण सा काम है। एक नोटबुक लीजिए और एक पेन लीजिए। अब आपको डे वन से लेके डे फाइव तक आपने सुबह से उठकर रात तक क्या क्या किया। फॉर एन एग्जाम्पल, आप सुबह साढ़े पाँच बजे उठे, फिर आपने ब्रश किया, आपने योगा किया, मेडिटेशन किया, फिर आपने ब्रेकफास्ट किया, आप फ्रेंड से मिलने गए, पी टी एम मीटिंग में गए। वो सारे कॉन्वर्सेशन, वो सारे एक्ट जो आपने किए हैं वो सब आपको अपनी डायरी में लिखने हैं। ये आपको करना है डे वन से लेके डे फाइव तक। अब डे फाइव से लेके डे टेन तक आपको उसकी English लिखनी है। बट आपको तो English आती ही नहीं है, तो आप English कैसे लिखेंगे? तो मैं आपको कुछ तरीके बताती हूँ जो आपकी मदद कर सकते हैं। टिप नंबर वन, आप ऑनलाइन मीडियम की मदद ले सकते हैं। टिप नंबर टू, जो आजकल सबका बेस्ट फ्रेंड है, चैट जी पी टी।
टिप नंबर थ्री, उस इंसान से बात करिए, उससे पूछिए जिसको इस लैंग्वेज की बहुत अच्छी जानकारी है। एंड टिप नंबर फोर, आप कभी भी मेरे Instagram page speak English with Surbhi पे कभी भी मुझे डी एम कर सकते हैं। I promise you कि मैं मुझे जब भी टाइम मिलेगा मैं आपको रिस्पॉन्ड करूँगी। ये हुआ आपका डे वन से लेके डे टेन तक की जर्नी। इसमें आपको क्या फ़ायदा होगा, आपको ऑलमोस्ट I believe कम से कम आप फाइव थाउजेंड सेंटेंसेस का English तो आपको आ ही जाएगा। मतलब फिफ्टी परसेंट काम तो आपका हो ही गया। आप किसी से भी English में बात कर सकते हैं। अब हम आते हैं पार्ट नंबर टू में। सो पार्ट नंबर टू क्या है? It will start from day eleven to day twenty. आपको इसमें क्या करना है, आपको इसमें विजुअलाइज करना है ऐसे कौन कौन से इवेंट्स होते हैं जो जनरल आपकी लाइफ में अक्सर हुआ करते हैं, जैसे फ्रेंड्स के साथ में कॉफ़ी पे जाना, गेट टुगेदर, या एयरपोर्ट में आप जाते हैं तो आपको पता ही नहीं English में कैसे बात किया जाए, होटल में रूम बुक करना है, ऐसे कितने सारे कॉन्वर्सेशन होते हैं राइट, जिसकी वजह से आपको कितनी बार एकदम शर्म महसूस होती है होती है ना। तो अभी आपको क्या करना है, डे इलेवन से लेके डे ट्वेंटी तक उन सारी सिचुएशंस को विजुअलाइज करना है और ऐसे महसूस करना है जैसे वो सच में हो रही है। तो आपने क्या बोला और सामने वाले ने क्या बोला, वो सारे कॉन्वर्सेशंस आप लिख लीजिए। आप लोगों को कम से कम एक दिन में पांच सिचुएशंस विजुअलाइज करनी है। तो अब आप इसे काउंट कीजिए, दस दिन में कितनी हुई, फिफ्टी सिचुएशंस हो गई। इसका मतलब आपके पास में वो सारी फिफ्टी सिचुएशंस का कॉन्वर्सेशन एकदम रेडी है। तो डे वन से लेके डे टेन तक आपने जो भी आपका पूरा रूटीन है, ऑलमोस्ट टू थाउजेंड सेंटेंसेस, वो आपने कर लिए। अब आपने कम से कम फिफ्टी सिचुएशंस उन सब का भी आपके पास में पूरा रेडी हो गया। अब हम बात करते हैं पार्ट नंबर थ्री की, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें आपको क्या करना है, अब आपकी पूरी स्क्रिप्ट रेडी है राइट। इसको आप एक मूवी की जैसे समझिए जिसमें स्क्रिप्ट तो अब आपके हाथ में है, बट अब आपको परफॉर्म कैसे करना है। आप सोचिए, you are the lead actor of this. अब आपको डिसाइड करना है ये मूवी फ्लॉप होगी कि ये मूवी हिट होगी, ये आपके ऊपर है। You will have to control the remote of your life, right? Are you ready for this? उसके लिए मैं आपको बहुत सारे टिप्स बताने वाली हूँ, जो कि पहला बहुत इंपॉर्टेंट है, वो टिप है talk to yourself in the mirror. आपको क्या करना है, आप एक कमरे में जाइए जहाँ पे कोई नहीं है, आप मिरर के सामने खड़े हुए और एवरी डे आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ बीस मिनट के लिए अपने आप से बात करनी है English में। ट्रस्ट मी, ये टिप बहुत बहुत ज़्यादा काम आएगा। ट्रस्ट मी, जब मैंने ये टिप अपनाया था तो ये मेरे लिए एकदम लाइफ चेंजिंग वाली बात हो गई थी। मैं हमेशा अपने हॉस्टल के रूम में, जब मेरे फ्रेंड्स बाहर चले जाया करते थे, तब मैं हॉस्टल के रूम में अपने आप से मिरर में बातें किया करती थी ट्वेंटी मिनट्स के लिए। मुझ में वो बहुत ज़्यादा confidence आ गया था।
अब मैं आपको देती हूँ टिप नंबर टू। मुझे कितनी बार मेरे इंस्टाग्राम पेज पे बहुत लोगों ने मैसेज किया, सुरभि मैम English तो आती है, लिख भी लेती हूँ, पर प्रॉब्लम ये है कॉन्फिडेंस नहीं है। मैं इसी के बारे में आपको बताने वाली हूँ। आपका पार्ट वन और पार्ट टू में ऑलमोस्ट आपको बहुत अच्छी English आ गई है। अब आपको क्या करना है, आपको उन लोगों से English में बात करना है या तो जिनको बिल्कुल भी English नहीं आती है और उनसे जिनको English आपसे बहुत कम आती है। और फिर आएगा आपको मज़ा। क्यों? क्योंकि हमको हमेशा प्रोत्साहन होने के लिए और मोटिवेट होने के लिए लोगों से कॉम्प्लीमेंट चाहिए। तो आप हमेशा उनसे बात करिए English में जिनको आपसे कम English आती है, तो वो आपको बोलेंगे अरे वाह तू तो बहुत अच्छी English बोलने लग गया, और यहाँ से आएगा आपको बहुत ज़्यादा confidence. तो आप हमेशा ये वाला टिप पे बहुत ज़्यादा फोकस करिए। अब हम आते हैं टिप नंबर थ्री पे। टिप नंबर थ्री ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसकी शुरुआत करूँगी मैं एक बहुत ही ब्यूटीफुल लाइन से, जो अपने कदमों की काबिलियत पर विश्वास रखते हैं वही अक्सर मंजिल पे पहुँचते हैं। तब आपको इसमें करना क्या है टिप नंबर थ्री में? टिप नंबर थ्री में अब आपकी मूवी रेडी है, अब आप एक्टर भी ऑलमोस्ट आधा आपने काम कर लिया, अब आपका टाइम है मार्केट में आने का, लोगों से बात करने का। तब आपको अपने आप से एक प्रॉमिस करना होगा। वो प्रॉमिस क्या होगा? वो प्रॉमिस होगा चाहे कोई कुछ भी कहे आपको उस पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना। आपका बस एक मिशन होना चाहिए, इस लैंग्वेज से बहुत प्यार करना, चाहे कुछ भी हो जाए। बहुत बार ऐसा हुआ जब मैं आपकी वाली स्टेज पे थी कि बहुत लोगों ने मेरा मजाक उड़ाया, और ट्रस्ट मी जिन्होंने मेरा मजाक उड़ाया और जिन्होंने बोला तू ये गलती करती है, तू वो गलती करती है, या सुरभि तुझसे नहीं हो पाएगा, तो ट्रस्ट मी आज वो लोग वही हैं और मैं आज वहाँ से बहुत आगे बढ़ गई हूँ। तो आपके साथ भी ऐसा हो सकता है, बट आपको अपने आप से एक बहुत बड़ा प्रॉमिस करना होगा कि आप अब पीछे कभी भी नहीं हटेंगे। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि लोग आपके बारे में क्या बोलते हैं। आपको किशोर कुमार का वो गाना याद है, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना। इसी तरह से हम सबकी ज़िंदगी में ऐसे चार लोग तो होते ही हैं, बट क्या फ़र्क पड़ता है, हमारी जंग बहुत बड़ी है और इसे हमें जीतना ही है और इस लैंग्वेज से हमें प्यार ही करना है। ये संजीवनी बूटी आप इसे बहुत अच्छे से सीखिए और I make sure कि आप तीस दिन में फर्राटेदार English तो मैं दावा नहीं कर सकती क्योंकि ये आप पे डिपेंड करता है आप कितनी प्रैक्टिस करते हैं। मैंने भी आपको बहुत सारी क्लासेस पता है जो ये दावा करती हैं कि तीस दिन में फर्राटेदार अंग्रेजी सीखिए। ऐसा मैंने तीन और चार बार क्लासेस की, मेरा कुछ फ़ायदा नहीं हुआ, बट ये संजीवनी बूटी आपका बहुत फ़ायदा करने वाली है।
ऐसा भी हो सकता है आज जहाँ मैं खड़ी हूँ कल आप वहाँ खड़े हो और यही संजीवनी बूटी किसी और को दे रहे हो। तो आप ये सारे तीनों टिप्स फॉलो करिए और ध्यान रखिए, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना। नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, चढ़ती दीवारों पर बार बार फिसलती है। मन का विश्वास रंगों में साहस भर देता है, गिरकर चढ़ना, चढ़कर गिरना ना अखरता है। आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। Thank you. अभी अभी मैंने आपको संजीवनी बूटी के इतने शानदार टिप्स बताए, इजंट it? लेकिन अब आप इसको प्रैक्टिस किसके साथ में करेंगे? तो आप अभी की अभी Josh Talks English speaking app download करिए। ये आपकी हेल्प करेगा लाखों लोगों से जुड़ने के लिए और इसका लिंक दिया गया है कमेंट बॉक्स में। अभी के अभी आप इस लिंक पे क्लिक करिए और जुड़िए आप जैसे लाखों लोगों के साथ में, जहाँ पे आप उनके साथ में English में प्रैक्टिस कर सकते हैं।